आज बनाएंगे गेहूं के आटे का बिल्कुल नए तरीके का नाश्ता, ना ही समोसा, ना ही कचौरी, ना ही पकौड़ी। इतना क्रिस्पी बनेगा कि आप इसे बार-बार बनाना पसंद करेंगे। तो इसको बनाने के लिए सबसे पहले हमने एक कढ़ाई ली। इस नाश्ते को बनाने के लिए एक कढ़ाई में दो से तीन चम्मच तेल को गरम किया, इसमें ज़ीरा डाल देंगे। जब जीरा अच्छे से चटक जाए तब इसमें दो से तीन कटी हुई हरी मिर्च और साथ में अदरक को ग्रेट करके डाल देंगे। इन सभी चीज़ों को बढ़िया से भूनेंगे, इसका बहुत अच्छा टेस्ट आता है। अच्छे से भून लिया है तीनों चीज़ों को। गैस की फ्लेम को लो करके भूनिएगा ताकि ये चीज़ें जलें नहीं। अब इसमें एक कटा हुआ प्याज डाल देंगे जिसे बारीक कट कर लिया है। अगर आप प्याज नहीं खाते हैं तो प्याज को पूरी तरह से स्किप कर दीजिएगा। प्याज को भी अच्छे से भूनेंगे, हल्का सा कलर आने तक प्याज को अच्छे से भूनेंगे। प्याज इतना भूनना है कि प्याज सॉफ्ट हो जाए। अब इसमें डाल देंगे हरे मटर। सीज़न का टाइम है, बहुत अच्छा लगता है मटर खाने में। अगर जो लोग नहीं पसंद करते हैं वो प्याज और मटर दोनों चीज़ों को स्किप कर सकते हैं। मटर डालकर मटर को अच्छे से भूनना है। प्याज और मटर दोनों साथ में भुन जाएंगे, इसीलिए प्याज को पहले ज़्यादा कुक नहीं किया था। अब इसमें डालेंगे फ्लेवर के लिए कुछ मसाले। तो सबसे पहले डालेंगे स्वाद के अनुसार नमक। तो इसमें डाल देंगे स्वाद के अनुसार नमक, थोड़ा सा बिल्कुल हल्दी पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच धनिया पाउडर और साथ में डालेंगे आधा से एक चम्मच अमचूर पाउडर। इससे इस नाश्ते में बहुत अच्छा टेस्ट आता है। सारे मसाले डालकर इस तरीके से प्याज के साथ ही हमें एक मिनट के लिए अच्छे से भूनना है। आप चाहें तो उसमें थोड़ा सा पानी डालकर भी मसालों को अच्छे से भून सकते हैं। अब इसमें डाल देंगे तीन से चार बॉईल किए हुए आलू, जिन्हें हमने अच्छे से उबाल कर और इनका छिलका निकाल दिया और इन्हें डाल देंगे। इन्हें आप चाहें तो कद्दूकस करके डाल सकते हैं या फिर इस तरीके से मैश कर, बड़े-बड़े टुकड़ों में मैश करके भी डाल सकते हैं। इससे आलू भी अच्छे से भुनेंगे और साथ में ये मसाला भी अच्छे से भुन जाएगा। तो इस तरीके से ऊपर से डाल देंगे खूब सारा हरा धनिया, बहुत अच्छा टेस्ट आता है हरे धनिए का। और मिलाते जाएंगे और इसे अच्छे से भूनते जाएंगे। जैसे बिल्कुल समोसा का फ्लेवर लगता है ना खाने में, अगर आप इस तरीके से छोटे बड़े आलू के टुकड़े रहेंगे तो बहुत अच्छा टेस्ट लगता है खाने में। तो इस तरीके से बढ़िया से मसाले को भूनते जाना है और आलू को थोड़ा-थोड़ा मैश करते जाना है। इससे मसाला बहुत अच्छे से भुनता है और बहुत ही टेस्टी चटपटा सा नाश्ता बनकर तैयार होता है। ये मसाला बनकर तैयार है। अब हमने इसे बर्तन में निकाल लिया ठंडा होने के लिए। अब सेम उसी कढ़ाई में हमने एक चम्मच के करीब तेल को गर्म किया, इसमें डाल दिया एक चम्मच ज़ीरा। जीरा जब अच्छे से चटक जाए तब इसमें डाल देंगे दो चम्मच के करीब सफ़ेद तिल, अगर है तो डालिएगा वरना आप स्किप कर दीजिएगा। साथ में डालेंगे एक चम्मच चिली फ्लेक्स यानी कि कुटी हुई काली, कुटी हुई लाल मिर्च, और गैस की फ्लेम को लो करते हुए इन्हें अच्छे से थोड़ा सा भून लेंगे। अब इसमें डाल देंगे एक से डेढ़ कटोरी या एक कप पानी, कोई भी कटोरी या कप से आप इसे मेज़रमेंट कर सकते हैं। तो यहाँ पे लगभग एक से सवा कप के करीब हमने पानी डाला है। अब इसमें डाल देंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक।
बहुत ही अच्छा ये नाश्ता बनकर तैयार होता है और गेहूँ के आटे से बनेगा तो बहुत ही बढ़िया क्रिस्पी करारा सा बनेगा। नमक डाल दिया और साथ में डाल देंगे थोड़ा सा हरा धनिया और इन सारी चीज़ों को एक बार अच्छे से मिला देंगे। सारी चीज़ें बढ़िया से मिलाने के बाद इसे हम उबाल आने के लिए छोड़ देंगे। तो यहाँ पे जब इसमें अच्छे से उबाल आ जाए तो इसमें डाल देंगे लगभग चार से पाँच चम्मच चावल का आटा। इससे ये नाश्ता बहुत ज़्यादा क्रिस्पी करारा बनेगा और साथ में डाल देंगे लगभग इससे दो गुना गेहूँ का आटा। जितना आप चावल का आटा लें उससे दो गुना गेहूँ का आटा डालेंगे। तो ये लगभग एक से डेढ़ कप पूरा मेज़रमेंट हो गया है, पूरा मेज़र हो गया है। तो आप अपने हिसाब से पानी ले सकते हैं। पानी थोड़ा सा ज़्यादा चाहिए और आटा थोड़ा कम। तो इस तरीके से डालकर गैस की फ्लेम लो करते हुए हमें इनको बढ़िया से पका लेना है। और ये देखिए बहुत जल्दी आटा और पानी अच्छे से सोख लेता है और ये बढ़िया सा डो जैसा बनकर तैयार हो गया है। जब ये कढ़ाई अच्छे से छोड़ने लगे तब गैस की फ्लेम को लो कर देंगे और इसे निकाल लेंगे एक बर्तन में ताकि इसे हम ठंडा कर लें जल्दी से। तो अच्छे से ये पक गया है, इसे निकाल लेंगे एक बर्तन में। अब इस डो को निकाल लिया एक बर्तन में और इसे थोड़ा सा ठंडा हो जाने देंगे। इतना ठंडा हो जाए कि ये गुनगुना रहे पर हाथों में ये सह जाए। अब इसमें डाल देंगे एक चम्मच के करीब तेल ताकि ये जो आटा हमारा है वो एकदम चिकना सॉफ्ट सा लगकर तैयार हो, इसमें कोई क्रैक क्रैक ना हो। इस तरीके से इसे थोड़ा सा गूंद लेंगे और ये एकदम बढ़िया सा सॉफ्ट सा आटा हमारा लगकर तैयार हो जाएगा। तो ये देखिए एकदम बढ़िया सा परफेक्ट आटा लगकर तैयार हो गया है, एकदम चिकना आटा हो गया है। बस इसे अच्छे से रख देंगे और बस इसी से बनाएंगे हम अपना नाश्ता। तो इसका थोड़ा सा पोर्शन हाथ में लेंगे इस तरीके से, एकदम चिकना आटा हो गया है और ऐसे हम बना लेंगे जैसे हम लोई बनाते हैं ना कचौरियाँ भरने के लिए या पराठा भरने के लिए, वैसे ही इसे बना लेंगे। बीच में थोड़ा सा जगह कर देंगे, इसमें हम स्टफिंग डालेंगे। तो स्टफिंग की हमने छोटी-छोटी बॉल्स बना ली हैं इस तरीके से और इसमें भर कर पूरा अच्छे से पैक कर देंगे और इसे मन चाहे शेप में इसे हम बना लेंगे। तो मैं इस तरीके का शेप दे रही हूँ, थोड़ा सा सिलेंडर आकार में करके हल्का सा हाथ से दबा देंगे तो ये बहुत ही बढ़िया सा शेप निकल कर आता है। तो इस तरीके से हम इस नाश्ते को पूरा शेप दे देंगे बढ़िया से और दिखने में भी बहुत ही अच्छा लग रहा है। तो इस तरीके से हमने पूरा नाश्ता बनाकर तैयार कर लिया है जो कि बहुत जल्दी बन जाता है। आप इसे चाहे तो स्टोर करके तीन से चार दिन की भी इसे खा सकते हैं या फिर आप फ्रीज़र में स्टोर कर सकते हैं। जब मेहमान आए तब उनको फ्राई करके खिला सकते हैं। बहुत ही बढ़िया लगता है खाने में। बनाने का तरीका बिल्कुल सिंपल है, घर की सामान से बनकर तैयार हो जाता है।
बस इसे आप चाहे तो डीप फ्राई करें, चाहे तो सैलो फ्राई करें। हमने तेल में कढ़ाई को गरम किया और इसमें चार से पाँच पीस एक बार में अच्छे से आ गए। जितना बड़ा कढ़ाई या पैन ले उसमें अच्छे से ये डाल देंगे और इन्हें मीडियम फ्लेम पे इन्हें हम फ्राई करेंगे। ये बहुत ही क्रिस्पी करारे कुरकुरे बनकर तैयार होते हैं। इनमें समोसा का भी फ्लेवर मिलेगा, कचौरी पकौड़ी का भी टेस्ट आएगा। बहुत ही बढ़िया क्रिस्पी करारा कुरकुरा नाश्ता बनकर तैयार होता है। उलट पलट करते हुए दोनों तरफ से अच्छे से क्रिस्पी होने तक इन्हें सेक लेना है और ये अच्छे से क्रिस्पी हो गए हैं, दिखने में भी बहुत अच्छे लग रहे हैं। बस इन्हें निकाल लेंगे हम कढ़ाई से बाहर और इन्हें आप गर्मा गर्म चाय, सॉस, चटनी किसी के साथ सर्व करिएगा। बड़े से लेकर बच्चों तक, मेहमानों को, सभी को ये नाश्ता बहुत पसंद आएगा। एक बार इस तरीके से इस नाश्ते को बनाकर देखना, मेहमान भी पूछेंगे इसे आपने कैसे बनाया है। बहुत ही क्रिस्पी करारा कुरकुरा ये नाश्ता बनकर तैयार होता है। अगर आपको भी ये वीडियो थोड़ी भी पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, चैनल पर नए।